हाई गाईज आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काई ज्यादा यूसफुल होगा जिसके अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप अपने स्मार्ट फॉन को कैसे चेक कर सकते हैं कि इसमें किस परकार की प्रोब्लम है या आप कोई स्मार्ट फॉन पर्चेस कर रहे हैं अ आप उस फॉन की पूरी डिटेल पूरी सेटिंग एक ही जगह पर एक चेक कर सकते हैं कि इसमें किस परकार की प्रोब्लम है तो यहां दोस्तों मैं आपको एक ऐसे अप्लिकेशन के बारे मैं मैं बताने जा रहा हम जिसके कर्याँ से आपने फॉन की पूरी सेटिंग एक ही जगह पे पूरी डिटेल्स यहां फोन के अंदर में डिस्प्लियीज करनी से केमरा प्रोब्लम है सार ही जानकारे आप देख सकते हैं एक ही जकह से सबसे पए आपको TEST M app को इंस्टॉल करना होगा उसके बाद इसे इस–टॉल करना द लीपाद उसे उपन करके मारे के अंदर कुछ ऐसा डेश बोर्ड आपको अहपोगा इस परकार नहीं जिसमें आपको स्क्रिन से रिलेटर्ड साउंड से रिलेटेड, मोशन से रिलेटेड, कनेक्टिवरी से रिलेटेड, हाडवेर से रिलेटेड और केमरे से रिलेटेड सारी फीचर्स होंगे जिनको आप चेकर सकते हो आसानी से इसमें अपन स्क्रीन से रिलेटेड ओप्शन देके हैं तो इसमें स्क्रीन वाले को उपन करते हैं स्क्रीन चेक करने के लिए यहां से पूरी स्क्रिन को अपन को रब करना है यह पूरी स्क्रिन को रब करके अपन चेक कर सकते हैं कि स्क्रिन आपके कहीं से खराब तो नहीं है या कहीं पर उसमें कोई खराबी तो नहीं है कहीं से टूटी हुई नहीं है या कहीं से चल रही हो ये स्क्रिण का test चयक होने के बाद में गुट्ट जोब आता है, इसका मतलब आपकी इस डिस्पले संबंदी स्क्रिण संबंदि जो कोई समस्य फॉन के अंदर नहीं है, इसके बाद में आपको next test, bluetooth का test करना है कि bluetooth फॉन की bluetooth सही है या नहीं है इसमें next start करके आप Bluetooth चेक कर सकते हैं कि Bluetooth से समझते आपके phone में कोई problem तो नहीं है इसी परकार सारे features हैं वो आप चेक कर सकते है step by step phone के अंदर जाकर के जो भी आपको phone की specification देखनी है या battery समझती कोई problem है वो देखनी है यहां से battery percentage वगेरा बता दिया जाए आपको की phone के अंदर कितनी battery है सारी as a t's phone का temperature से लेके last तक आप phone की पूरी detail चेक कर सकते हैं अगर आपको यह video useful लगा हो तो इसे like करना ना भूले, comment करना ना भूले और subscribe किजे मेरे channel को और पहला icon को दवाए ऐसे ही more updates पाने किये धन्यवाद दोस्तों